सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप अपने गूगल पे का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कि आप किस तरह से बड़ी आसानी से अपने Google Pay Account को क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन से, जो कि आज की इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा। सो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज़ चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, क्योंकि गूगल पे रिलेटेड मतलब किसी बैंकिंग रिलेटेड मैं अपने चैनल पर वीडियोस लाता रहता हूं और ऑफर्स रिलेटेड वीडियोज लाता रहता हूं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस आपको अपने Google Pay Account को क्रिएट करने के लिए सिंपली से गूगल पे का एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाता है। इस एप्लीकेशन को आपको सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। इधर पर आपको ये सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद इधर पर आपको अपने मोबाइल नंबर को मांगा जाएगा, तो अपना वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपके बैंक अकाउंट पर लिंक हो। तो हल्का सा मैं फोकस कर लेता हूँ और जस्ट फिर मैं आपको बताता हूँ। तो आपको सिंपल से वही फ़ोन नंबर डालना है जो कि आपके बैंक अकाउंट पर लिंक हो, जिससे आपका बैंक अकाउंट लिंक हो, वही आपको इधर पर अकाउंट नंबर डालना है। तो सिंपल से हम उसी मोबाइल नंबर को एंटर कर लेते हैं जिससे हमारा बैंक अकाउंट ऑलरेडी क्रिएट है। तो सिंपल से हम नेक्स्ट बटन पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। एक आपसे जीमेल आईडी इधर से पूछा जाएगा, तो जीमेल आईडी ऑटोमेटिकली आपका इधर पर इंटर हो जाएगा। तो जीमेल आईडी इधर से आप चेंज भी कर सकते हैं इधर एरो के निशान पर क्लिक करके। तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। जीमेल अकाउंट ऐड होने के बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। इतना सब करने के बाद आपके फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा, उस ओटीपी को आपको एंटर कर देना है। वैसे तो ऑटोमेटिकली इधर पर ओटीपी इंटर हो जाता है। तो ओटीपी इंटर होने के बाद इधर पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, सिक्योर गूगल पे का ऑप्शन एंड इस पर आपको यूज़ your screen lock का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एंड एक आपको क्रिएट गूगल पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इधर पर आप दोनों में से कोई भी चुन सकते हैं। तो मैं स्क्रीन लॉक ही अभी चुनूंगा एंड कंटिन्यू पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपका फिंगरप्रिंट पूछा जाएगा, तो फिंगरप्रिंट मेरे पास अभी नहीं है, मैं किसी और का अकाउंट इधर पर क्रिएट कर रहा हूँ। तो क्रिएट गूगल पिन का ऑप्शन पर आपको सिंपली से क्लिक करना है एंड कंटिन्यू पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है एंड इधर पर आपको एक पिन जनरेट कर लेना है। तो हम पिन को डाल देते हैं और एंड री इंटर आपको पिन इधर पर इंटर कर देना है। तो री इंटर करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके इसको कट कर देना है आपको सिंपल से। कट करने के बाद यस लीव पेज का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आपका क्लिक होता है तो आपका जो Google Pay Account होता है वो क्रिएट हो चुका है, जैसे ही आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। क्रिएट होने के बाद कुछ ऐसा इधर पर आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको कैसे बैंक अकाउंट को Google Pay Account से आपको लिंक करना है, तो सिंपल से आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है या फिर आपको अकाउंट पर क्लिक करना है। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद इधर पर आपको सेंड मनी बैंक अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका बैंक अकाउंट पूछा जाएगा। बैंक अकाउंट जिस भी अकाउंट पर आपका बैंक अकाउंट हो, मतलब जिस भी आपके बैंक पर अकाउंट हो, उस बैंक को इधर पर सर्च कर लेना है, सर्च बार पर सर्च करके। तो जैसे कि हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक है तो आप पेटीएम पेमेंट बैंक से भी गूगल पे को यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल से एक बार मैं आपको बैक करके बता देता हूँ कि आपको कहाँ से ऐड करना है बैंक अकाउंट। तो इधर पर आपको लोगों का आइकॉन देखने को मिल जाता है, इधर से भी ऐड कर सकते हैं, या फिर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है व्यू अकाउंट बैलेंस का, इधर से भी आप ऐड कर सकते हैं। तो हम ये अकाउंट के लोगो वाले पर सिंपली से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो इधर पर प्लस का आइकॉन देखने को मिल जाता है अकाउंट का, इस पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं और इधर पर आपको अपने बैंक को सर्च कर लेना है। तो जैसे ही हम पेटीएम पेमेंट बैंक को सर्च कर लेते हैं एंड हमारे पास आ चुका है। इस पेटीएम पेमेंट बैंक पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। तो वही नंबर आपके पास सामने आ जाएगा जिस नंबर से आपका पेटीएम अकाउंट क्रिएट हो, मतलब जिस भी नंबर से आपका बैंक अकाउंट मतलब लिंक हो, तो उसी नंबर को आपको इधर पर गूगल पे पर इधर वेरीफाई करना है। तो सिंपल से कंटिन्यू पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। ये वेरीफाई करेगा आपके बैंक अकाउंट को कि आपके बैंक अकाउंट पर यही फ़ोन नंबर लिंक होगा, तो आपके बैंक अकाउंट को इधर से फाइंड कर लेगा। तो जैसे ही हमारे पास वेरीफाइफिकेशन का एक ओटीपी आ चुका है एंड आपको ध्यान रखिए जब भी वेरीफाई आप करें तो तब आपके सिम पर रिचार्ज होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके सिम पर रिचार्ज नहीं है तो वेरीफाई ये बिल्कुल भी नहीं होने वाला। वेरीफाई होने के बाद कंटिन्यू पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बैंक अकाउंट एडेड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और साथ में आपका नेम पूछा जाएगा। तो एक्सेप्ट पर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट पर सिंपली से क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको इधर पर बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपका जो यूपीआई पिन होता है वो हो सकता है आपका जब पेटीएम पेमेंट बैंक को आप इधर पर लिंक करेंगे तो हो सकता है आप पेटीएम यूज करते हो पहले से, तो आपका यूपीआई पिन ऑलरेडी क्रिएट हो। बट अगर आप एक न्यू यूज़र हैं और न्यू अपने बैंक अकाउंट को ऐड करना चाहते हैं एसबीआई बैंक या फिर और किसी बैंक को, तो उधर पर आपको एक यूपीआई पिन जनरेट करना पड़ता है। उस यूपीआई पिन को जनरेट कैसे करना है वो सिंपल से मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपल से आपको बैलेंस पर सिंपली से क्लिक करना है। बैलेंस पर क्लिक करते ही आपको यूपीआई पिन जनरेट करने का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उधर पर पूछा जाता है आपके कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट या फिर फोर डिजिट का नंबर पूछा जाता है एंड आपको एक्सपायरी डेट डालनी है कार्ड की, और हो सकता है आपको सीवीवी नंबर भी पूछा जाए। इतना सब करने के बाद आपको वेरीफाई कर देना है एंड आपको एक फोर डिजिट का यूपीआई पिन इधर पर आपको डिसाइड कर लेना है। उस यूपीआई पिन को इधर पर इंटर कर देना है। आपका यूपीआई पिन रजिस्टर अगर नहीं आप कर पा रहे हैं तो मुझे आप Instagram पर पूछ सकते हैं, उधर पर मैं आपकी फुल हेल्प करूंगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं इस अकाउंट की यूपीआई पिन क्रिएट कर चुका हूं, तो अब मैं आपको लाइव नहीं बता पा रहा, तो आप इधर से क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने Google Pay Account को क्रिएट कर सकते हैं।
अगर आपको मनी वगैरह ट्रांसफ़र करना नहीं आता तो उसके लिए मैं आपको सेपरेट से अलग वीडियो बना के दिखाऊंगा, तो उस पर वीडियो पर जा सकते हैं। हो सकता है ये वीडियो जब आप देख रहे हो तो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ वीडियो अपने चैनल पर, तो आप जाकर चेकआउट भी कर सकते हैं। और साथ में गाइस जो भी प्रॉब्लम आए तो मुझे Instagram पर आप पूछ सकते हैं, यूजर नेम है भाई सुनील ट्वेंटी सेवन, लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और प्लीज़ चैनल पर न्यू चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो कर देना। Thanks for watching आज।